Hello everyone, welcome to Learn Math Unically आज की वीडियो में हम value निकालना सिखेंगे मतलब मान निकालना सिखेंगे तो चलिए फिर शुरू करते हैं देखिए, पहला question है हमारा 44 का square minus 39 का square इसे solve करके इसका value हमें निकालना है ठीक है? इस type के question को solve करने के लिए हमें formula पता होना चाहिए देखिए, formula है हमारा a square minus b square बराबर होता है a plus b और a minus b ठीक है? a square minus b square इस equal to होता है a plus b और a minus b ठीक? ऐसे question को solve करने के लिए हमें ये formula याद होना है आप इसे note कर सकते हैं मान लेते हैं कि 44 क्या है? a है a is equal to 44 और b is equal to 39 चेक? इस formula पर हम ये मान बैठाएंगे ठीक है? a का value क्या है? 44 है 44 का square minus b क्या है? 39 का square ये हमारा question था is equal to a के जगा पर हम 44 रखेंगे 44 प्लास b के जगा पर हम 39 रखेंगे 39 cost में a के जगा पर क्या है? 44 है 44 minus b के जगा पर 39 39 ठीक है? 44 minus 39 ठीक? इससे हमें solve करना है 44 प्लस 39 कितना होता है? 83 83 ये cost में 44 minus 39 कितना होता है? 5 ठीक? हमें पता है कि यहाँ पर बीच में गुना चुपा होता है तो इससे हम कैसे लिख सकते हैं? 83 गुना 5 83 को 5 से multiply करेंगे is equal to 415 415 ये हमारा answer हो गया ठीक है? बहुत ही आसान question है आपको आसानी से समझ में आ जाएगा देखिए फिर से question था हमारा 44 का whole square minus 39 का square ठीक है? ऐसे question को solve करने के लिए हमें ये formula याद होना चाहिए ठीक है? formula है हमारा a square minus b square is equal to a plus b और a minus b ठीक? इस formula पर हमने ये बान बैठाया a is equal to 44 और b is equal to 39 ठीक? a square मतलब में 44 का square minus minus b का square मतलब 39 का square is equal to a के जगा पर हमने 44 रखा 44 और b के जगा हमने 39 रखा चिक? 44 प्रस 39 83 और 44 minus 39 5 इसका गुना करके ये हमारा answer आ गया चिक? चले फिर second question देखते हैं देखिए second question है हमारा 128 का square minus 77 का square इस question को solve करके हमें इसका मान निकालना है इसके पिछली question में जैसे हमने solve किया था उसी तरह हम solve करेंगे तो formula क्या था हमारा a square minus b square is equal to a plus b और a minus b a के जगा पर हम 128 रखेंगे 128 plus b के जगा पर हम 77 रखेंगे 77 a के जगा पर हम 128 रखेंगे और b के जगा पर हम 77 रखेंगे चिक है? इसे हम जोडते हैं 128 plus 77 कितना होता है? 205 और गुना यहाँ पर गुना चुपा होता है 128 में से हम 77 रखेंगे तो कितना आता है? 51 ठीक? इसे हम गुना करेंगे गुना करने पर यह 104 55 इन दोनों को गुना करते हैं तो इतना आता है ठीक है? I hope आपको समझ में आ गया होगा कि इस टाइप की कुश्चन को हम कैसे सौल करते हैं वीडियो हेलफफुल लगी तो लाइक करें चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Learn Matthew निकली को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं थेंक यू